वोस्ट आप दी मोबाइल यूजर्स जो है Android स्मार्टफोन यूज़ करते हैं और उसमें से भी कई सारे स्मार्टफोन यूजर्स ऐसे हैं जो Android के जो है MIUI या Samsung के UI या किसी और UI को यूज़ कर रहे होते हैं जो Android पावर जो Google का Android पावर यू आई है stock Android जैसे बोलते हैं बहुत कम लोग यूज़ करते हैं और stock Android में भी कई सारे options आपको stock Android Android 1 और Android Go देखने को मिलता है तो क्या है यह actually stock Android Android Go और Android 1 इन सब में क्या difference है इस वीडियो में हम वही डिसकस करने वाले सुगाइज मरा नाम एंडिर्वल आप देख रहे हैं हाई टेंग ने में यूट्यूब चैनल लाइस बगिन दिस वीडियो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Android operating system जो है यह open source है मतलब कोई भी जो है free में यूज कर सकता है इसको तो सारे manufacturers जो इसलिए Android यूज करते हैं विकाज यह free है तो इसमें basically करना क्या होता है actually जो है Google जो है उनको project file देता है और वो लोग जो है अपने manufacturers जो smartphone manufacturers है वो अपने phone में embedded करते हैं और आपके सामने present करते हैं तो इसमें होता कि actually कि काफी सारे लोग जो है अपना खुद का जो है काफी changes कर लेते हैं और इसके बाद जो है stock android आता है तो stock android में होता क्या है कि Google खुदी software develop करता है Android का जो UI हो खुदी develop करता है और उसका जो upgrades और सारी चीज़ें हो खुदी maintain करता है तो यह जो है stock android जो है वह आपको जो महेंगे डिवाइसे से Google के खुद के पहले nexus devices हुआ करते थे उन में आया करता था और उसके बाद जो है आपको पता है गूगल पिक्सल जो सीरीज है उसमें आपको देखने को मिलता है तो यह सब चीज़ें गूगल खुद मेंटेन करता है जो उसका development भी खुदी करता है अपग्रेट्स और अपडेट्स सारी चीज़ें खुदी करता है चीज़ें गूगल खुदी प्रवाइड करता है उसके बाद जो है आता है एंड्रोइड वन जिसे हम कहते हैं तो एंड्रोइड वन बैसिकली 2014 में स्टार्ट हुआ था इंडिया में स्टार्ट किया गया था उसका कुछ 4-5 डिवाइसे आये थे इस पाइस और कुछ पैना सॉनिक और प्रोजिक बाद बदेद करते हैं तो यहां पर स्पाइड्वन मैंफेक्शे उन्हों ने गूगल को रенд किया मतलब गूगल को लोग सर्विस में उन्होंने तो गूगल ने क्या किया कि उनके लिए सर्विस देने के लिए हां कर दिया लेकिन बदले में कुछ फीज चार्ज किया तो एंडूइड वन जो है वहाँ पर गूगल कुछ फीज चार्ज करता है गूगल जो है इसी मैनुफेक्षरिंग को धेयान देता है अप्ग्रेड और देते हैं तो इसके बाद गूगल आपको से एक बार जो युई बना करके देता है उसे एंड्रोइड वन गोलते हैं तो एंड्रोइड वन कुछ तैम बेले बंद हो गया था बट फिर मिड्रेंज में बजट सेग्मेंट में आने लगा आपको पता है कि पिछले साल जो फोन आ मिलता है करके देता हूं यहां पर सारा काम करता काम है मतलब को इसके बाद गुगल वन में जो इसके बाद aelता है कोई बैस में रेंज में मिड्रेंज में गूता है गुगल सर्वीस चै Inner Minus से और एंड्रोइड गो है जो है बजट सेग्मेंट में आता है और छोड़े स्मार्टफोन के लिए तो अगर आपको स्टॉक एंड्रोइड कोई भी मत मिलता है अंड्रोइड पावर तो आप ले सकते हैं डेफिनिटली बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि यहां पर आपको काफी कम देखने को मिलता है और मतलब जो सी गूगल के अप्लिकेशन से उतने ही मिलेंगे बाकी कुछ नहीं होगा आप अपना खुद का जो भी करना है आप कीजिए और बाकी जो है अगर आप देखेंगे मतलब जो हाई फ्लैक्शिप फोन से जो मतलब फ्लैक्शिप है कि वो कसमर से बहुत ज्यादा प्राइस चार्ज करने है उसमें अगर आप ब्लोट वेर डालके दो के तो कस्टमर बिल्कुल भी नहीं लेने वाला है इसलिए उन्हें स्टॉक अंड्रेट देना ही पड़ता है तो आपको यह वीडियो में कोई भी डाउट हो तो डेफिन आप आप